वंदे मातरम स्टूडेंट, कैसे हो बच्चों? Everyone fine? Okay, very good. तो student, today is our subject is EVS और ईवीएस में chapter six. Chapter six is people who help us. तो चलो स्टूडेंट, सभी चैप्टर सिक्स निकालो। चैप्टर सिक्स में आज है पीपल हु हेल्प अस, मतलब कि कौन से लोग हमारी हेल्प करते हैं, मदद करते हैं। ओके, तो let's start. We can not do all the work our selves, मतलब कि हम सभी काम खुद से अपने आप से नहीं कर सकते। There are many people who help us in our everyday life, मतलब कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हमें हर रोज़ अपनी लाइफ में मदद में आते हैं। Their work makes our life easy, तो उसका जो काम होता है वो हमारी लाइफ को इजी बनाता है। अभी है पीपल हु हेल्प अस, मतलब कि कौन से लोग हमें मदद करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे है a doctor. A doctor cures us when we are sick, मतलब कि डॉक्टर क्या करता है, तो हम जब बीमार होते हैं तो डॉक्टर हमारा इलाज करते हैं और हमें दवाई देते हैं ताकि हम जल्दी से ठीक हो जाए। तो देखो स्टूडेंट, यहाँ पे डॉक्टर दिखाया है, डॉक्टर है ना, देखो उसने यहाँ पे ये स्टेथोस्कोप पहना हुआ है, इससे वो हमें चेक करते हैं और बताते हैं कि हमें क्या हुआ है और फिर हमें दवाई देते हैं ताकि हम अच्छे से ठीक हो जाए, है ना। अभी नीचे यहाँ पे है इलेक्ट्रिशियन, मतलब कि आ, ये इलेक्ट्रिशियन एक ऐसा पीपल है जो हमारे घर पे लाइट चली गई हो, मतलब कि कुछ इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम हो तो उसे ठीक करता है। An electrician fixes and repairs lights and other electrical things, मतलब कि इलेक्ट्रिशियन कुछ बिगड़ी हुई चीज़ें और फिर लाइट को भी रिपेयर करता है और फिक्स करता है। अभी देखो स्टूडेंट, अभी हमारे घर में कोई इलेक्ट्रिक चीज़ होती है वो ख़राब हो जाती है तो हम किसे बुलाते हैं? हम इलेक्ट्रिशियन को बुलाते हैं। फिर हमारे घर पे लाइट चली गई होती है तो हम इलेक्ट्रिक मैन को बुलाते हैं ना, हम्म, क्योंकि इलेक्ट्रिशियन है वो हमें हेल्प करता है। ओके, नेक्स्ट पेज पे देखो स्टूडेंट, यहाँ पे है nurse. A nurse looks after us when we are sick. Nurse क्या काम करती है तो देखो, नर्स जब भी हम बीमार होते हैं और हम हॉस्पिटल में होते हैं, दवाई लेते हैं, तभी नर्स हमें देखती है, हमारा इलाज करती है और हमें दवाई देती है। देखो यहाँ पे ये नर्स है, ये सभी देखो बार बार सबको चेक करने आती है। फिर यहाँ पे है कारपेंटर।
A carpenter makes and repairs our furniture. Carpenter क्या करता है? कारपेंटर फर्नीचर बनाता है लकड़ियों में से और फिर फर्नीचर को रिपेयर भी करता है। देखो यहाँ पे कारपेंटर, देखो यहाँ पे बहुत सारी लकड़ी है और फिर यहाँ पे देखो इसने ये कबर्ड बनाया है। तो ये देखो यहाँ पे कितने अच्छे से लकड़ियाँ काट रहा है और फिर लकड़ियों में से फर्नीचर बनाता है और जो टूटा हुआ फर्नीचर होता है उसे रिपेयर भी करता है। फिर यहाँ पे है plumber. A plumber fixes leaking pipes and taps. Plumber क्या करता है? तो प्लम्बर पाइप्स और टैप्स को फिक्स करता है लीक होने से। मतलब कि कोई भी पाइप टूट गया है या फिर टैप या मतलब कि कोई नल जो होता है वो टूट गया है, उसमें से पानी लीक हो रहा है, तो प्लम्बर उसे ठीक करता है ताकि वहाँ से पानी ना गिरे। ओके, फिर है पोस्टमैन। A postman delivers letters. Postman क्या करता है? पोस्टमैन लेटर डिलीवर करता है। पोस्टमैन कहाँ पे काम करता है? देखो यहाँ पे ये रहा पोस्टमैन। तो पोस्टमैन है वो पोस्ट ऑफिस में काम करता है। जब भी हमें कोई लेटर अपने फ्रेंड को पहुँचाना होता है तो हम पोस्ट ऑफिस में इसे देने जाते हैं। फिर ये पोस्टमैन जो होता है वो हमारा लेटर डिलीवर करता है, हमें जिसे पहुँचाना है उसे दे के आता है। फिर यहाँ पे है ये guard. A guard looks after the safety of our houses. मतलब कि गार्ड क्या काम करता है? तो गार्ड हमारे घर को सेफ रखता है, मतलब कि हमारे घर की रक्षा करता है। देखो यहाँ पे ये गार्ड हमारे घर के बाजू में एक गेट होता है, मतलब कि हमारा घर का जो गेट होता है वहाँ पे ये गार्ड होता है और फिर हमारे घर की सिक्योरिटी करता है। इसके बाद है ग्रीन ग्रोसर। यहाँ पे देखो ये है green grocer. A green grocer sells vegetables and fruits. Green grocer क्या करता है? वो सब्जियां और फ्रूट्स बेचता, बेचता है। तो देखो यहाँ पे है ये, यहाँ पे देखो ये सारी ग्रीन ग्रीन सब्जियां और फिर बहुत सारे फ्रूट्स है, है ना। हम्म फिर यहाँ पे है ये स्वीपर। तो स्वीपर क्या काम करते हैं? तो देखो a sweeper collects garbage and keeps the neighbourhood clean. मतलब कि स्वीपर जो होता है वो हमारे अड़ोस पड़ोस में जो कचरा होता है उसे कलेक्ट करता है और हमारे आसपास जो पड़ोस में जो सारी चीज़ें होती है वो क्लीन रखता है। तो स्टूडेंट हमें भी ध्यान रखना है कि हमें भी अपने आसपास को क्लीन रखना है, कहीं भी कचरा नहीं करना है, है ना बच्चों। हम्म, वेरी गुड। फिर यहाँ पे है gardener. A gardener waters the plants and takes care of them. Gardener क्या करता है? तो गार्डनर प्लांट्स को वाटर देता है, पानी पिलाते हैं और उसकी देखभाल करता है। तो देखो यहाँ पे ये एक गार्डनर है और फिर देखो इसके हाथ में ये एक वाटर जग है तो देखो यहाँ पे ये सभी प्लांट्स को वाटर दे रहा है, पानी पिला रहा है है ना, ताकि प्लांट्स है वो ग्रो करे। इसके बाद यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स है। सबसे पहले यहाँ पे cures, a method by which good health is restored. मतलब कि जब भी हम बीमार होते हैं तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर हमारा इलाज करते हैं, हमें दवा देते हैं और फिर से हम कैसे, हमारी हेल्थ कैसे गुड हो जाती है, रिस्टोर, है ना, हम पहले जैसे अच्छे हो जाते हैं। फिर है repair, fixing something which is damaged. मतलब कि अगर हमारे कुछ चीज़ को नुकसान हो गया है, कोई हमारी चीज़ डैमेज हो गई है, उसे फिर से फिक्स कर दे, इसे रिपेयर कहते हैं। इसके बाद है leaking, a liquid or gas that passes in or out through a hole or a crack. मतलब कि अगर कोई ऐसी चीज़, मतलब कि देखो लिक्विड और गैस, ये एक होल और फिर एक क्रैक हो जाए तो वहाँ से अंदर और बाहर निकलता है, इसे लीकिंग कहते हैं। जैसे कि मैं एक, एक, एक एग्जांपल देती हूँ, मतलब कि देखो हमारी पानी की बोतल है, तो पानी की बोतल में अगर एक होल हो जाए तो पानी कैसे बाहर निकलता है, है ना। फिर क्रैक, तो क्रैक मतलब कि हमारे पास एक जार है, घर में एक जार है, तो वो जार टूट गई है तो इसमें से जो हमने लिक्विड या फिर जो गैस है वो लीक होता है, तो इसे लीकिंग कहते हैं। फिर है गार्बेज, हाउस होल्ड वेस्ट, मतलब कि गार्बेज मतलब कि कचरा, जो घर का कचरा होता है वो जो हमारे घर में कुछ वेस्ट होता है, कुछ ऐसी चीज़ें पड़ी होती है जो हमें नहीं चाहिए होती है, जो हमारे वेस्ट होती है वो हम डाल देते हैं तो उसे गार्बेज कहते हैं। फिर है summary, a guard looks after the safety of our houses. मतलब कि गार्ड जो होते हैं वो हमारे घर को सेफ रखते हैं, हमारे घर के सेफ्टी करते हैं। हमारे हम, हम जब कहीं बाहर जाते हैं तो हमारा गार्ड होता है वो हमारे घर को देखता है, हमारे घर की सेफ्टी रखता है। A sweeper collects garbage and sweeps the neighbourhood clean. Sweeper जो हमारे आसपास जो कचरा होता है, हमारे घर के आसपास जो कचरा होता है उसे वो साफ करके क्लीन करता है और सभी गार्बेज कलेक्ट कर लेता है। और gardener waters the plants and takes care of them. Gardener क्या करता है तो गार्डनर वाटर प्लांट्स को वाटर देता है और, और फिर उसको केयर करता है, मतलब कि पानी देकर उसे बड़ा करता है। तो स्टूडेंट, आज हमने चैप्टर सिक्स का जो ये चैप्टर है वो अच्छे से पढ़ लिया, अच्छे से समझ लिया, लेकिन फिर भी आप सब लोग एक बार घर पे रिवीजन, एक बार प्रैक्टिस कर लेना। ओके, बाय बाय बच्चों, वंदे मातरम।